Hello guys what's up, मेरा नाम है Aryan और मैं स्वागत करता हूं आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपको दिखाने वाला हूं some cool stuff, so stay tuned till the end. So guys, आज की वीडियो के लिए हम लोग आ चुके हैं एक प्राइवेट सर्वर पर HighRise map पे, और हमने मोड चूज़ किया है टीम डेथ मैच। लेकिन आज हमारे बीच कोई भी मैच नहीं होने वाला। आज हम लोग आपको दिखाने वाले हैं कुछ SecretLocations जो कि हाई राइज पे प्रेजेंट है और जिनकी मदद से आप अपने एनिमीज़ को दो मिनट में ढेर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं वो क्या है। हमें किसी को भी किल नहीं करना, हमें सिर्फ जाना है। और आप देख सकते हैं मैंने अपना जो ये लेआउट होता है वो भी मैंने चेंज कर लिया है अपने इसका, और क्योंकि दूसरे लेआउट में मेरे जो बटन थे वो बहुत ही स्मॉल साइज़ के थे। चलिए हम पहले अपने फ्रेंड्स के पास उस साइड पर चलते हैं और देखते हैं वो लोग कहाँ चले गए, और फिर हम शुरू करेंगे अपनी SecretLocations. ओके, तो ये रही यहाँ पर। चलिए अब हम इसके पीछे चलते हैं। मेरे, मेरे से ज़्यादा इसको नॉलेज है इन मैप्स के बारे में, तो ये हमें लीड करेगा बहुत सारे SecretLocations की तरफ। ये देखिए, तो हमारी पहली सीक्रेट लोकेशन है कि हमें यहाँ पर इसके ऊपर जंप करना है। चलिए जंप कर लेते हैं, लेकिन नहीं, हमसे स्किप हो गया। चलिए हम एक बार फिर से आते हैं वापस भाग कर यहाँ पर। ये थोड़ा सा मुश्किल है तो आपको ध्यान रखना होगा। ये देखिए, आपको किसी भी एक साइड पर चेक करना होगा। मै-, मैप के चार कॉर्नर्स पे एक कॉर्नर पे आपको एक ऐसी स्टेयर केस दिखेगी। ये देखिए वो जो सामने है, और हमें वहाँ से कूद कर सीधा उसके ऊपर जाना है। वो देखिए वो भी नीचे गिर चुका है और ये बहुत ही मुश्किल होता है, तो ज़रूरी नहीं कि आप हर बार मैं इसे कर, कंप्लीट कर पाएँ। ये देखिए आप अंदर आ जाएंगे, लेकिन आप अंदर से इसके ऊपर नहीं चढ़ सकते, इसलिए आपको बाहर से कूद के आना पड़ेगा, जो कि बहुत मुश्किल है। इन्होंने पता नहीं क्यों स्मोक ग्रेनेड का इस्तेमाल कर लिया यहाँ पे। वो नो, फिर हम गिर चुके हैं। ये बहुत ही मुश्किल होता है, तो आपको ट्राई करते रहना है। अगर मेरे को ज़्यादा देर लगी तो मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड करके आपको सीधा वहीं ले जाऊंगा जहाँ पर मैं चढ़ रहा, चढ़ चुका हूँ वहाँ पर। तो चलिए बिना किसी देर के चलते हैं। तो अब हम बस आगे बढ़ रहे हैं, एक बार फिर ट्राई कर लिया जाए ऊपर चढ़ने की। और वो देखिए हमारा एक और फ्रेंड फिर से गिर चुका है, लेकिन एक, एक फ्रेंड हमारा ऊपर चढ़ चुका है। और नो, ये हमें मार के क्यों चला गया पता नहीं। हम तो पीस मैच खेल रहे थे बिना किसी फाइट का, और ये हमें मारने आ रहा है फालतू में। हाँ कोई बात नहीं, लेकिन हम भी बदला ज़रूर लेंगे इस बंदे से। ये तो मेरा फ्रेंड भी नहीं है, ये तो दरअसल Aryan का फ्रेंड है। चलिए हम जल्दी से इसके ऊपर चढ़ जाते हैं। आपको बिल्कुल इसके पास आके इसके ऊपर चढ़ जाना है। ये देखिए हम सक्सेसफुली चढ़ चुके हैं ऊपर, बट आपको अभी भी खुश नहीं होना, बड़ा ध्यान से चलना होगा। आप किसी भी समय यहाँ से गिर सकते हैं। ये बहुत ही पतली सी वे है जाने की।
और जल्दी से चलते रहिए। और यहाँ पे आने का सिर्फ एक लौता वही रास्ता है, वो स्टेयर केस। और हमें भी देखिए तीन मिनट लग गए यहाँ तक पहुँचने में। चलिए कोई नहीं, आगे चलते हैं। और ये पार्ट भी थोड़ा मुश्किल है, इसके आगे मैं कभी गया नहीं हूँ। हमें इसके ऊपर चढ़ना होता है और आगे का रास्ता मुझे भी नहीं पता, वो लोग पता नहीं कहाँ चले गए। शायद हमें इसके ऊपर खड़े होकर और यहाँ चढ़ना है। और ये देखिए हम आ चुके हैं इसके सीक्रेट लोकेशन पे। अभी आपको बच बच के यहाँ चढ़ना है। और ये देखिए गाइस हम पहुँच चुके हैं सीक्रेट लोकेशन पे। आप यहाँ पे अपनी स्नाइपर लेके आइए और यहाँ से स्नाइपिंग कर करके सारे दुश्मनों को ढेर कर दीजिए और उनको पता भी नहीं लगेगा कि आप कहाँ से गोलियाँ चला रहे हैं। ये देखिए सारे लोग यहाँ पे आ चुके हैं। इसने हमें किल कर दिया था इसलिए हमने भी इसे कर दिया है किल। ये देखिए इसे भी कर देते हैं, चलिए किल, और मज़े से रहते हैं यहाँ पर। और ये था गाइस हमारी लोकेशन नंबर वन। चलिए अब हम लोकेशन नंबर टू की तरफ चलते हैं। वैसे मुझे नहीं पता कि यहाँ पे और कोई लोकेशन है कि नहीं, मुझे तो Aryan ने ही बताया था इस लोकेशन के बारे में भी। और नो, इन लोगों ने मिलकर हमला करना शुरू कर दिया है। और ये हमारा जो पीस मैच था सेफ बेस दिखाने का, वो अब कन्वर्ट हो चुका है एक वॉर में। चलिए हम भी इनको सबक सिखा के आते हैं, लेकिन ये मैं वॉर छेड़ना नहीं चाहता था क्योंकि वो दो हैं और मैं अकेला। चलिए हम अपने सरेंडर कर देते हैं वेपन्स को और उनके आगे चलते हैं बिना किसी वेपन्स के, और उनके आगे इमोट्स दिखा के कुछ करने की कोशिश करते हैं, बट पता नहीं वो लोग कहाँ चले गए। चलिए कोई नहीं, अब मेरे को पूछना है उनसे दूसरी लोकेशन के बारे में। तो मेनली तो यहाँ पे गाइस जो आपको मेन लोकेशन मिलेगी वो यही है, बट मैं बाकी आपको भी दिखा देता हूँ। एक है यहाँ पे आप स्टेयर्स पे जाइए, और ये भी एक बहुत ही अच्छी लोकेशन है। आप यहाँ ड्रम के पीछे छुप के हमला कर सकते हैं, लेकिन और किसी को पता भी नहीं चलेगा। और ये देखिए हमारे मॉस्किटोज वाली जो नई गन आई थी वो अनलॉक हो चुकी है। और ये देखिए जो सेकंड लोकेशन यहाँ पर है, आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पे आके और फिर जंप मारनी है और इसके ऊपर आ जाना है। और ये देखिए ये है हमारी लोकेशन नंबर टू। और यहाँ पे तो एनिमी बहुत मुश्किल से ही चढ़ पाएगा यहाँ पर। और उसके बाद हमें शायद आगे भी जाना है, आगे पता नहीं हम कैसे पहुँच पाएंगे। चलिए हम ट्राई करते हैं। और नो, हम गिर चुके हैं, हमें सही लोकेशन नहीं पता था कहाँ से चढ़ के जाना है। हम तो ट्राई कर रहे थे चढ़ने की वहाँ पर, बट मेन तो वही लोकेशन थी जो मैंने आपको दिखाई। आगे का मुझे ज़्यादा कुछ खास आइडिया नहीं है, बट वो देखिए वो वहाँ तक पहुँच चुके हैं। और ये पता नहीं क्यों मुझे किल करना शुरू कर दिया इन लोगों ने। हम तो एक पीस मैच खेल रहे थे आराम से, ताकि मैं आपको लोकेशंस के बारे में दिखा सकूं और बता सकूं। और ये तो बहुत कॉमन लोकेशन है, इसके बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे कि आपको यहाँ हेलीकॉप्टर के पास आना है और हेलीकॉप्टर के ऊपर चढ़ने का एक रास्ता होता है यहाँ से, बट ये लोग पता नहीं क्यों किल करे जा रहे हैं मुझे दोनों मिलकर।
ये किल मैच नहीं होने वाला था, हम तो बस आपको लोकेशन शो कर रहे हैं। ये पता नहीं क्यों किल करने लग गए। यहाँ पे चढ़ने का मैं आपको लोकेशन दिखाने वाला हूँ। और एक और सीक्रेट जगह ये भी है कि आप यहाँ से यहाँ पे छुप सकते हैं। अगर आपके पीछे बहुत एनिमीज पड़े हुए हैं तो आप यहाँ पे छुपने के लिए इस जगह का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो जगह है यहाँ पे भी आप बैठ सकते हैं आकर। चलिए हम आगे चलते हैं इस तरफ से वापस वहीं चढ़ने की कोशिश करते हैं जहाँ हम पहले गए थे। चलिए इसके ऊपर चलते हैं सीढ़ियों के। और ये देखिए हमें यहाँ से जंप लेनी होगी, बहुत ही मुश्किल, और यहाँ पे जाना होगा। और इसके आगे का मुझे पता नहीं कि कहाँ से क्या जाना है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि हम जंप लेके वहाँ तक जा सकते हैं। चलिए हम ट्राई करते हैं फिर भी इधर वाली साइड से। और नो, हम नहीं चढ़ पाए। उसका मुझे अभी भी नहीं पता कि ये क्या चीज़ है। चलिए हम अब इधर वाली साइड चलते हैं। मैं आपको कुछ अंडरग्राउंड रूट्स भी दिखाता हूँ। चलिए हम जहाँ पे स्पॉन होते हैं एक रूट तो वहीं से जाता है सीधा। चलिए हम उधर की तरफ चलते हैं। आपको इधर जाना है और हमारा मैच भी सिर्फ तीन मिनट का बचा है, तो हम जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर करने की कोशिश करते हैं इस मैप पर। और ये देखिए ये रास्ता यहाँ से अंडरग्राउंड जाता है। वैसे तो ज़्यादातर लोगों को इसके बारे में पता ही होगा। और आप बस यहाँ से निकल के आ सकते हैं सीधा इस रास्ते पर। और फिर यहाँ पे मुड़ के देखिए, ये है हमारी मेन सीक्रेट जगह जिसके बारे में ज़्यादा लोगों को नहीं पता होगा कि, क्योंकि वो लोग बस आते हैं और यहाँ से सामने से निकल जाते हैं। तो गाइस ये थी हमारी नेक्स्ट लोकेशन। और एक और लोकेशन है कि ये देखिए, ये सीक्रेट भी बहुत लोगों को नहीं पता होगा कि आप यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर बैठ सकते हैं छुप कर और किसी को पता भी नहीं लगेगा कि आप यहाँ पर बैठे हैं, क्योंकि लोग खेलते समय बहुत कम ही ऐसे नीचे की तरफ देख के चलते हैं। और बाकी जब मैं आपको चढ़ के दिखाया था तो वो भी एक लोकेशन है, वो देखिए आप वहाँ पे छुप के बैठ सकते हैं और वहाँ से भी कर सकते हैं। और अगर आप जगरनॉट मोड में खेल रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सेफ जगह होने वाली है, क्योंकि आप यहाँ से बहुत अच्छे से हमला कर सकते हैं छुप कर। और चलिए अब मैं आपको इस जगह पर लेके चलता हूँ। ये, ये भी एक अंडरग्राउंड रास्ता है, बट ये कोई सीक्रेट लोकेशन नहीं है, तो मेन रास्ता ही है यहाँ का। और चलिए हम फिर से यहाँ पे जाने की ट्राई करते हैं। आपको बस यहाँ पे आना है और एक लॉन्ग जंप लेनी है और इन ड्रम्स के ऊपर चढ़ के देखते हैं हम ज़रा। इसके आगे का रास्ता मुझे पता नहीं लग पा रहा है कि हमें कैसे जाना होता है यहाँ से आगे।
ओके, हम चढ़ चुके हैं गाइस, ये देखिए हम इस लोकेशन पे भी आ चुके हैं। आपको बस बहुत ही अच्छे से कोशिश करके एक जंप लेनी है। और ये जगह भी sniping के लिए बहुत ही बढ़िया है, लेकिन ये ध्यान रखिए कि आपको क्राउच करके रखना पड़ेगा, आप यहाँ पे खड़े नहीं हो सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छी लोकेशन है। ये देखिए आपको मैप के ऊपर लिखा रहा है क्रेन, और अभी मेरे को मार ना दे कहीं, हम बच के पीछे ही रहते हैं क्योंकि इसका कोई भी भरोसा नहीं है, ये लोग कभी भी हमला करना शुरू कर देते हैं। तो चलिए गाइस अब नेक्स्ट लोकेशन की तरफ चलते हैं, उसके लिए शायद हमें नीचे ही कूदना पड़ेगा। ये हमारे रास्ते में आ रहा है और ये लीजिए, मैंने बोला था कि इसका कोई भरोसा नहीं है, इसने फालतू में ही किल कर दिया एक बार फिर। तो गाइस मेनली तो मैं आपको यही दो लोकेशन दिखाना चाहता था, एक तो ये क्रेन जो कि आपको मैंने अभी अभी दिखाई, और एक दूसरी लोकेशन इस बिल्डिंग के टॉप पर। तो गाइस ये लीजिए हमारी कवर हो चुकी हैं जो दो मेन लोकेशंस थी। और बाकी चलिए हम थोड़ा आपको गन्स दिखाते हैं। ये देखिए ये एक एच आई वी ई गन है, ये भी न्यू आई है। और इसको जैसे आप थ्रो करते हैं तो इसमें से ये देखिए आप जूम करके देख सकते हैं कि यहाँ पे ये बहुत सारे कीड़े उड़ने लग जाते हैं। और जैसे ही आपका एनिमी यहाँ पे आता है ये कीड़े मिलकर उस पर अटैक कर देते हैं और उसको मार देते हैं। तो मतलब अगर आपके एनिमी का गलती से भी एक पर पैर लग गया तो वो सीधा जाएगा। और इस पावर अप में जो ये गन मिलती है हमारे एच आई वी ई, इसमें सिर्फ ऐसे फाइव ही बुलेट्स होते हैं और ये आपको बहुत ही ध्यान से लगाने होंगे क्योंकि थोड़ी देर में गायब भी हो जाते हैं। और ये लीजिए हमारा टाइम भी ओवर हो चुका है दस मिनट का। और सो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.